नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आज इस वीडियो में हम इस चैप्टर के एनसीईआरटी क्वेश्चंस करेंगे। देखो, फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मानव विकास सूचकांक 2011 के संदर्भ में विश्व के देशों में भारत की निम्नलिखित में से कौन सी कोटि थी? यानी कि जो human development इंडेक्स होता है उसमें भारत का कौन सा नंबर था। देखो, ये हर साल चेंज होता रहता है, तो अभी आप 2022 का याद रखो, 132वें नंबर पे है भारत फिलहाल। आप जब भी इन वीडियोस को देखो तो आप इस फर्स्ट वाले क्वेश्चन को गूगल कर लेना। अगर कोई बच्चा 2023, 24, 25 या और भी आगे इन वीडियोस को देखता है तो आप इस फर्स्ट वाले क्वेश्चन को गूगल कर लेना कि इंडिया की रैंक क्या है एचडीआई में, क्योंकि ये चेंज होती रहती है। तो 2011 के हिसाब से तो हम 126वें नंबर पे थे और अभी 2022 के हिसाब से हम 132वें नंबर पे, यानी और ख़राब हुई है हमारी मानव विकास सूचकांक में हमारी रैंक और लो हो गई है। अब आपको इस फर्स्ट वाले क्वेश्चन को गूगल कर लेना है। अगर कोई बच्चा 2022 के बाद इस वीडियो को देख रहा है तो आप सिंपली लिख देना इंडिया रैंक इन एचडीआई, तो आपको पता चल जाएगा कि इंडिया कौन से नंबर पे है। और 2022 वाले बच्चों के लिए इसका आंसर है 132, ठीक है, इसको आप याद रखना। दूसरा क्वेश्चन है, मानव विकास सूचकांक में भारत के निम्नलिखित राज्यों में किस एक की कोटि उच्चतम है? इसका आंसर होगा केरल। कि भारत में सबसे ज़्यादा एचडीआई किस राज्य का है, इसका आंसर होगा केरल। थर्ड क्वेश्चन है हमारा, भारत के निम्नलिखित राज्य में से किस एक में स्त्री साक्षरता न्यूनतम है? देखो, एजुकेशन की अब अगर हम बात करें तो बिहार राज्य सबसे कम एजुकेटेड माना जाता है, वहाँ पे एजुकेशन रेट बहुत लो है। तो इसमें देखो, फर्स्ट ऑप्शन है जम्मू कश्मीर, दूसरा है अरुणाचल प्रदेश, तीसरा झारखंड, चौथा बिहार। तो इसका आंसर हो जाएगा बिहार। बिहार में फीमेल एजुकेशन बहुत कम है। फोर्थ क्वेश्चन देखो, भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किस एक में 0 से 6 आयु वर्ग के बच्चों में लिंग अनुपात न्यूनतम है? हमें इस क्वेश्चन में ये बताना है कि जो छोटे बच्चे हैं उनमें से किस राज्य में लड़कियां कम हैं। ठीक है, लिंग अनुपात न्यूनतम का मतलब ये है कि वहाँ पे लड़के ज़्यादा हैं और लड़कियां कम हैं। तो पहला ऑप्शन है गुजरात, दूसरा है हरियाणा, तीसरा है पंजाब, चौथा है हिमाचल प्रदेश। तो इन चारों राज्यों में से हरियाणा वो राज्य है जहाँ पे लड़कियाँ कम हैं, लड़के ज़्यादा हैं। फिफ्थ क्वेश्चन देखो, भारत के निम्नलिखित केंद्र शासित प्रदेशों में से किस एक की साक्षरता दर उच्चतम है? यानी कि यूनियन टेरिटरीज जो है हमारी, उनमें से एजुकेशन के मामले में आगे कौन सी यूनियन टेरिटरी आती है? देखो, दिल्ली से भी ज़्यादा एजुकेशन रेट कहाँ की है? लक्षद्वीप की है। अगर हम टोटल पॉपुलेशन को निकालें और हम कैलकुलेट करें कि कहाँ के लोग ज़्यादा पढ़े लिखे हैं, यानी कितने में से कितने लोग पढ़े लिखे हैं, तो अगर हम सारी की सारी यूनियन टेरिटरीज़ को देखेंगे तो उसका आंसर होगा लक्षद्वीप। लक्षद्वीप में सबसे ज़्यादा साक्षरता दर है। और अगर हम राज्यों की बात करें तो इसका आंसर हो जाता है केरल। केरल वो राज्य है जहाँ पे सबसे ज़्यादा साक्षरता दर है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव विकास को परिभाषित कीजिए। मानव विकास का मतलब क्या है? यानी human development. अगर मानव को सारी सुविधाएं मिलेंगी, हर तरीके से वो सक्षम होगा अपने काम को करने के लिए, तो वो क्या है? मानव विकास है वो। मैंने जब आपको चैप्टर पढ़ाया तो वहाँ पे आपको डेफिनेशन भी बताई थी, तो उन डेफिनेशंस को अच्छे से याद रखना।
मानव विकास स्वस्थ भौतिक पर्यावरण से लेकर आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक स्वतंत्रता तक सभी प्रकार के मानव विकल्पों को सम्मिलित करते हुए लोगों के विकल्पों में विस्तार और उनकी शिक्षा, स्वास्थ्य सेवा तथा सशक्तिकरण के अवसरों में वृद्धि प्रक्रिया है। सिंपली ये कह रहे हैं कि अगर आदमी को शिक्षा मिले, स्वास्थ्य मिले, सशक्तिकरण मिले और उसकी जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो बढ़े तो क्या हो रहा है, मानव का विकास हो रहा है। आपको एक डेफिनेशन मानव विकास की अच्छे से याद रखनी है क्योंकि आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन देखो, उत्तरी भारत के अधिकांश राज्यों में मानव विकास के निम्न स्तरों के दो कारण बताइए। उत्तरी भारत के जो राज्य हैं उसमें मानव विकास का निम्न स्तर क्यों है? आप देखते हो कि उत्तर भारत के राज्य जो हैं यहाँ पे जनसंख्या भी बहुत ज़्यादा है और यहाँ पे फैसिलिटीज़ भी हैं, पर फिर भी एच डी I यहाँ का कम है। आप केरल जैसे राज्य को देखते हो वहाँ पे जनसंख्या कम है, पर फिर भी केरल जो है हर चीज़ में टॉप में आता है। एजुकेशन की बात कर लो आप, human development इंडेक्स की बात कर लो, इन चीज़ों में वो टॉप पे आता है। और आप उत्तर भारत में देखते हो यूपी है, बिहार है, हरियाणा है, ये राज्य केरल का मुकाबला नहीं कर पाए हैं इस चीज़ में। पैसे के मामले में पंजाब, हरियाणा जैसे राज्य बहुत आगे हैं, पर फिर भी यहाँ का एच डी I जो है वो कम है। अब देखो आंसर क्या है, उत्तरी भारत के राज्यों में पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, बिहार, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, असम आदि में मानव विकास सूचकांक 0.5 से कम है। मैंने आपको बताया था कि 0 पॉइंट से लेकर 1 तक जाता है ये एच डी I, तो इन राज्यों में 0.5 से कम है, यानी कि बहुत कम है। इन राज्यों में प्रति व्यक्ति आय 2000 रुपये से प्रति वर्ष से कम है, यानी यहाँ पे अगर एवरेज इनकम निकालें हम बिहार, यूपी सारे एरिया की, तो यहाँ पे जो एनुअल इनकम निकलती है वो 2000 रुपये से भी कम है, तो बहुत कम है ये। यहाँ उपभोग की वस्तुओं पर व्यय भी अधिक है, यानी यहाँ पे जो चीज़ें हैं वो भी महंगी हैं। अगर आप एक गांव में रहते हो और दिल्ली शहर में रहते हो, ठीक है, तो उसमें क्या हो रहा है, आपके पैसे ज़्यादा खर्च होंगे हर एक चीज़ में। यह व्यय 520 रुपये प्रति व्यक्ति प्रति माह है, यानी कि एक आदमी का मिनिमम खर्चा अगर निकाले हम तो वो 520 रुपये तो है ही, इससे ज़्यादा ही है बहुत बल्कि आजकल तो। यहाँ बेरोजगारी जैसी आर्थिक समस्याएं निम्न स्तर के विकास का कारण है। ठीक है, ये वाली लाइन आप मत लिखना, यह वह 520 रुपये प्रति माह है, क्योंकि इससे भी अब बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है क्योंकि महंगाई बढ़ गई है। ये वाली लाइन आप काट देना, बाकी सारी लाइन एज it is याद रखना। यहाँ बेरोजगारी जैसी आर्थिक समस्याएं निम्न स्तर के विकास का कारण है, यानी यहाँ पे लोग जो हैं उनको काम नहीं मिलता, रोज़गार की कमी है, बहुत सारी दिक्कत है यहाँ पे। शहरों में पैसा ज़्यादा खर्च हो रहा है, इन राज्यों में जो है खर्चा ज़्यादा लगता है और कमाई जो है वो कम है, जिस वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम्स आई हैं लोगों को। हरियाणा पंजाब में तो फिर भी ठीक है, पर अगर आप यूपी, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़ इस एरिया की बात करते हो तो यहाँ पे जो है लोगों की सिचुएशन बहुत ख़राब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, भारत के बच्चों में घटते लिंग अनुपात के दो कारण बताओ।
लिंग अनुपात का मतलब है सेक्स रेशो, यानी कि कितने लड़के हैं और कितनी लड़कियां हैं किसी एक एरिया में। अब देखो, भारत में जब हम लिंग अनुपात नापते हैं ना, तो अगर हम कह रहे हैं कि लिंग अनुपात बढ़ गया तो हम बात करते हैं कि महिलाओं की संख्या बढ़ गई, क्योंकि महिलाओं को सेंटर में रख के लिंग अनुपात को नापा जाता है इंडिया के हिसाब से। अगर हम बोल रहे हैं कि लिंग अनुपात घट गया तो इसका मतलब है लड़कियों की संख्या घट गई। तो इस क्वेश्चन में कह रहे हैं भारत के बच्चों में घटते लिंग अनुपात, यानी कि जो फीमेल हैं उनकी संख्या जो घट रही है उसका रीज़न बताओ भाई क्या है। इसके बहुत सारे रीज़न हैं, जैसे कि हमारे कुछ बेकार प्रथाएं भी हैं, ठीक है, महिलाओं को जो है कम रिस्पेक्ट दी जाती है, इस वजह से क्या होता है बहुत सारी छोटी बच्चियों को पेट में ही मार दिया जाता है, उन्हें बोझ समझा जाता है। तो ये कुछ पुरानी गलत विचारधाराएं आज तक चली हुई हैं भारतीय समाज में, जिस वजह से आज भी फीमेल जो है वो कम है, यानी कि सेक्स रेशो कम है भारत में। बहुत सारे राज्य ऐसे हैं जहाँ पे एजुकेशन नहीं है, तो पुराने रीति रिवाज, परंपराओं और रूढ़ियों पर वो लोग चलते हैं, जिसकी वजह से उस एरिया में जो फीमेल पॉपुलेशन है वो कम है। यही आपसे पूछ रहे हैं कि फीमेल पॉपुलेशन क्यों कम है। भारत में मुख्यतः स्त्री लिंग अनुपात लगातार घट रहा है, यानी फीमेल जो है उनका नंबर लगातार घटता जा रहा है। जीरो से छः वर्ष के आयु वर्ग के बच्चों में प्रति हज़ार लिंग अनुपात घट रहा है। यह दर 800 बालिकाओं का प्रति हज़ार से नीचे है। ये कह रहे हैं अगर हज़ार बच्चे पैदा हो रहे हैं ना आज के टाइम पे, तो उसमें से 800 से भी कम महिलाएं होती हैं। अगर हज़ार लड़के पैदा हुए हैं, अगर हम ऐसे ही फीमेल को कंपेयर करें तो फीमेल 800 पैदा हो रही हैं, तो 200 फीमेल कम है, तो सेक्स रेशो घट रहा है ना। तो हज़ार लड़के पैदा हो रहे हैं, हज़ार लड़कों पर 800 बालिकाएं यानी 800 लड़कियां पैदा हो रही हैं। इसके लिए सामाजिक दृष्टिकोण उत्तरदायी है, वही बात आ गई, इसके लिए सोसाइटी जिम्मेदार है। इसके लिए लिंग निर्धारण की वैज्ञानिक विधियां भी उत्तरदायी हैं, यानी कि आजकल क्या है, पेट में ही पता लगा लेते हैं साइंटिफिक चीज़ों से कि भाई लड़का है या लड़की, ये चीज़ भी इसके लिए जिम्मेदार है। अभी कुछ ही सालों पहले बहुत बढ़ गई थी ये चीज़, अब सरकार ने इस पर बहुत कड़े रूल्स लगाए हैं कि कोई भी ऐसे टेस्ट नहीं होंगे जिससे पहले ही पता चले कि लड़का है या लड़की। कन्या भ्रूण हत्या जो होती थी उस पर बहुत बड़ी रोक लगाई गई है आज के टाइम पे। इन वैज्ञानिक विधियों की वजह से, पुरानी सोच की वजह से क्या हुआ है, लड़कियों की जनसंख्या कम हुई है। समाज में पुरुषों को अधिक महत्व है। हम पता है आप सभी को कि भारत का समाज पुरुष प्रधान समाज है, ज़्यादा महत्व लड़के को ही दिया जाता है, तो इस वजह से भी, तो इस वजह से जो फीमेल है उनको बहुत सारी प्रॉब्लम होती है। इसीलिए स्त्रियों की स्वास्थ्य तथा शिक्षा की उपेक्षा की जाती है, यानी कि लड़कियों की हेल्थ पर कम ध्यान दिया जाता है, एजुकेशन पे कम ध्यान दिया जाता है और लड़कों पर ज़्यादा ध्यान दिया जाता है। तो ये सारे रीज़न है भारतीय समाज में कुछ, जिसकी वजह से लगातार क्या हो रहा है, फीमेल जो है उनकी संख्या घटती जा रही है। सेकंड क्वेश्चन है हमारा, भारत में 2001 के स्त्री साक्षरता के स्थानिक प्रारूपों की विवेचना कीजिए और इसके लिए उत्तरदायी कारणों को समझाइए। 2001 में जो जनगणना हुई थी उसके हिसाब से जो फीमेल का लेवल है वो बताना है हमें कि जो उनकी एजुकेशन है वो कैसे कम रही, अलग-अलग एरिया में कैसी है, कहाँ पर ज़्यादा महिलाएं पढ़ी लिखी हैं, कहाँ पर कम है। फीमेल आपके लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस चैप्टर से, क्योंकि स्त्री के बारे में कोई भी क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं। तो देखो इसमें भारत के राज्यों में स्त्री साक्षरता दर में व्यापक प्रादेशिक असमानता पाई जाती है, यानी कि अलग अलग राज्यों में हम बहुत ज़्यादा डिफरेंस देखते हैं फीमेल एजुकेशन में। भारत में औसत स्त्री साक्षरता दर चौहत्तर प्रतिशत है, जो कि काफ़ी कम है। अगर हम पूरे देश की एवरेज निकालें तो सिर्फ 74 परसेंट महिलाएं ही जो हैं वो साक्षर हैं। साक्षर का मतलब ये नहीं है कि वो बहुत पढ़ी लिखी हैं, साक्षर उसको कहते हैं जो लिखना जानता हो और हल्का फुल्का पढ़ना जानता हो, ठीक है। तो बाकी जो बची उनको तो नाम लिखना भी नहीं आता जितनी बची हैं। तो चौहत्तर परसेंट के अलावा जो बची उनको तो अपना नाम लिखना तक भी नहीं आता, ना अक्षर भी पढ़ना नहीं आता, ठीक है। तो साक्षरता दर कितनी है भारत में? सेवेंटी फोर परसेंट है, जो कि काफ़ी कम है। पहला पॉइंट। उच्च स्त्री साक्षरता दर वाले राज्य, यानी कि जहाँ पे ज़्यादा पढ़ी लिखी महिलाएं हैं, इसमें है केरल राज्य में सर्वाधिक स्त्री साक्षरता दर है सतासी पॉइंट छियासी प्रतिशत। अन्य राज्य हैं मिजोरम, लक्षद्वीप, गोवा, चंडीगढ़, अंडमान निकोबार। इन स्टेट्स में जो है फीमेल जो है उनकी एजुकेशन रेट हाई है। दो हज़ार एक के हिसाब से भी यही थे, आज भी यही है। अगर आप करंट टाइम की बात करो तो इनकी परसेंटेज बढ़ गई है, तो वो बढ़ी हुई जो परसेंटेज है वो मैंने आपको बता रखी है चैप्टर वाली वीडियोस में, तो आप इसको उस हिसाब से लिख सकते हो, ठीक है। राज्य यही रहेंगे, बाकी सारी चीज़ें सेम रहेंगी। जो ये परसेंटेज है ये थोड़ी बहुत बढ़ गई है, आप उसको वहाँ से देख सकते हो। और अगर आपसे दो हज़ार एक की जनगणना के हिसाब से पूछ रहे हैं तो आप इसको ही एज it is लिख देना, ठीक है। राज्य लगभग यही रहेंगे। अगर आप भूल भी जाते हो कोई दिक्कत वाली ज़्यादा बात नहीं है, पर कोशिश करना कि आप कुछ डाटा याद रखो। जितना मैंने वीडियो में बताया है उतना तो ज़रूर याद रखना है आपको। दूसरा क्वेश्चन है मध्य साक्षरता वाले राज्य। अब मीडियम लेवल की पॉपुलेशन कहाँ पे है, आपको स्टेट पता होने चाहिए बस कि हाई लेवल की कहाँ पे है, मीडियम लेवल की कहाँ पे है और लो कहाँ पे है। ये बात अच्छे से याद रखनी है आपको। जैसे अब आपको पता चल गया कि भाई हाईएस्ट कहाँ कहाँ पे है, केरल हो गया, मिजोरम हो गया, लक्षद्वीप हो गया, गोवा, चंडीगढ़ और अंडमान निकोबार, ये तो है ज़्यादा पॉपुलेशन वाले। ये बात आपको अच्छे से याद रखनी है। ये तो वो राज्य है जहाँ पे महिलाओं की एजुकेशन बहुत अच्छी है। उसके बाद आते हैं मीडियम लेवल वाले राज्य, जहाँ पे मीडियम लेवल है महिलाओं की एजुकेशन का। इसमें कौन कौन से हैं? पश्चिम बंगाल, उत्तराखंड, त्रिपुरा, सिक्किम, पंजाब, पुडुचेरी, नागालैंड, मेघालय, महाराष्ट्र, हिमाचल प्रदेश। ये राज्य वो हैं जहाँ पर मीडियम लेवल है महिलाओं का। तीसरा है हमारा जहाँ पर लो लेवल है बिल्कुल एजुकेशन का, निम्न साक्षरता दर वाले राज्य, जहाँ पर साठ प्रतिशत से भी कम महिलाएं पढ़ी लिखी हैं। सबसे कम साक्षरता दर बिहार की है, इसको आप याद रखना। तैंतीस पॉइंट सत्तावन प्रतिशत बिहार की परसेंटेज है, यहाँ पर सिर्फ तैंतीस परसेंट महिलाएं ही साक्षर हैं। अन्य राज्य हैं आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, असम, छत्तीसगढ़, दादर नगर हवेली, गुजरात, हरियाणा, जम्मू कश्मीर, झारखंड, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, मणिपुर, ओडिशा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश। इन राज्यों में बहुत लो लेवल है एजुकेशन का, फीमेल की अगर हम बात करें तो। तो आपको मेन मेन राज्य याद रखने जरूरी नहीं, आप इन सारों को याद रखो। तो जिस हिसाब से मैंने आपको चैप्टर में पढ़ाया था उस हिसाब से आपको स्टेट्स याद रखने हैं। जितने मैंने चैप्टर में बताए उतनों को तो आप ज़रूर याद रखना।
सबसे कम कहाँ पे है? बिहार में है। सबसे ज़्यादा कहाँ पे है? केरल में है। इन बातों को आप अच्छे से याद रखना। स्पष्ट है कि दक्षिणी भारत के राज्यों में महिला साक्षरता राष्ट्रीय औसत से ऊंची है। ठीक है कि साउथ इंडिया के जो स्टेट्स हैं वहाँ पे फीमेल एजुकेशन ज़्यादा है। ये भिन्नताएं कई कारणों से हैं। ग्रामीण क्षेत्रों में स्त्रियों में, अनुसूचित जातियों में, अनुसूचित जनजातियों में, कृषि मजदूरों में साक्षरता दर कम है। ये कह रहे हैं कि इसके कम होने के बहुत सारे रीज़न हैं। कहीं पर गांव ज़्यादा है तो गांव के एरिया में भी ऐसी सोच है कि महिला कम पढ़ती है तो वहाँ पे फीमेल एजुकेशन कम है। कुछ जातियाँ ऐसी हैं जिनको लोअर कास्ट बना रखा है, तो आज भी ऐसी चीज़ें हैं कि उनको पढ़ने लिखने नहीं दिया जाता, तो उस वजह से भी अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, इन दोनों ही ग्रुप में जो है महिलाओं को एजुकेशन नहीं मिल पाती। कृषि मजदूर यानी जो आदमी खेती वगैरह करते हैं, मजदूरी करते हैं, वो कहाँ पढ़े लिखे होते हैं, तो इस कैटेगरी की फीमेल का लेवल भी बहुत लो होता है एजुकेशन में। ठीक है, तो कई सारे रीज़न है भारत में अलग-अलग एरिया में एजुकेशन के अलग-अलग होने का। आपको सिंपली दिमाग में ये बात पता होनी चाहिए कि दक्षिण भारत में महिलाएं ज़्यादा साक्षर हैं और बिहार, झारखंड, उड़ीसा इस एरिया की अगर आप बात करोगे तो यहाँ पे सबसे कम है। अगर आपसे पर्टिकुलर स्टेट पूछें तो उसका आंसर होगा कि बिहार में सबसे कम महिला साक्षरता दर है। अब जैसे अभी महिला साक्षरता की बात की थी, वैसे ही अब दूसरे क्वेश्चन में आपसे बात कर रहे हैं मानव विकास की। तो मानव विकास जो है उसका भी लेवल अलग-अलग राज्य में अलग-अलग है। कोई राज्य तो आगे निकला हुआ है इसमें और कोई राज्य बहुत पिछड़ा हुआ है। ठीक है, तो मानव विकास में भी एजुकेशन की ही तरह हमें डिफरेंस देखने को मिलता है भारत के अलग-अलग राज्यों में। तो इसमें वही पूछा है हमसे। भारत विश्व के एक सौ बहत्तर देशों में मानव विकास में एक सौ छब्बीसवें स्थान पर है। अभी भारत फिलहाल एक सौ बत्तीसवें स्थान पर है। इसके मूल्य के आधार पर यह मध्यम वर्ग के देशों में है। ठीक है, एक सौ छब्बीस पे हो या एक सौ बत्तीस पे हो, अगर हम ऑन एन एवरेज देखें तो ये लोअर मिडल में आता है। ठीक है, ज़्यादा अच्छी इसकी रैंकिंग नहीं है। भारत में केरल राज्य में जीरो पॉइंट छः तीन आठ सूचकांक मूल्य सर्वाधिक है। ये आपको याद रखना कि सबसे ज़्यादा एच डी I किस राज्य का है भारत में, उसका आंसर होगा केरल। तो बाद देखो अन्य राज्यों में मूल्य निम्नलिखित हैं। इसमें आपको परसेंटेज याद करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आप केरल की कर लेना वहाँ से। पंजाब में है जीरो पॉइंट पाँच तीन सात के आसपास, यानी छः के आसपास है। फिर उसके बाद आता है तमिलनाडु, उससे भी कम है महाराष्ट्र, फिर महाराष्ट्र से कम है हरियाणा। तो ऐसे कम होती जा रही है ये। तो और कम देखो किस किस राज्य की है। अब वो राज्य देखो जिनमें कम है, बिहार, असम, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, ये वो स्टेट्स हैं जहाँ पे हमारा एच डी I बहुत कम है। तो इनको आप अच्छे से याद रखना। इन विभिन्नताओं के लिए कई सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक कारक उत्तरदायी हैं। ठीक है, बहुत सारे रीज़न हैं इसके पीछे, सोशल रीज़न भी है, इकोनॉमिक रीज़न भी है, जिनकी वजह से यहाँ का एच डी I कम हुआ है। अब देखो इसमें फर्स्ट पॉइंट, अधिक मानव सूचकांक मूल्य वाले राज्यों में साक्षरता दर अधिक है, यानी जहाँ पर एच डी I ज़्यादा है वहाँ पे एजुकेशन भी ज़्यादा है। जबकि मध्य भारत में बिहार, मध्य प्रदेश, उड़ीसा में कम साक्षरता दर के कारण मानव सूचकांक मूल्य कम है, यानी यहाँ पे एजुकेशन कम है बिहार एमपी वाले एरिया में, इसीलिए यहाँ पे जो human development इंडेक्स है उसकी रैंकिंग भी कम है। दूसरा पॉइंट है, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, पंजाब, हरियाणा में आर्थिक विकास के कारण मानव सूचकांक मूल्य अधिक। आपसे ये पूछा था ना कि एच डी I यहाँ पे ज़्यादा क्यों है, तो पहले पॉइंट में तो हमने बता दिया एजुकेशन की वजह से इनका ज़्यादा है और बिहार वाले जो स्टेट्स हैं उस तरफ कम है। दूसरे पॉइंट में हम बता रहे हैं कि आर्थिक कारण, यहाँ के लोगों के पास पैसा है, ज़मीनें महंगी हैं, चीज़ें हैं यहाँ पे, तो अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा है, आर्थिक चीज़ें ज़्यादा हैं यहाँ पे। महाराष्ट्र, तमिलनाडु, पंजाब, हरियाणा इस वाले एरिया में आर्थिक चीज़ें ज़्यादा हैं, जबकि असम, बिहार आदि राज्यों में कम आर्थिक विकास के कारण मानव सूचकांक मूल्य कम है। वहाँ पे आर्थिक विकास कम हुआ है, इस वजह से वहाँ पे एच डी I भी कम है। तो यही था हमारा इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन। इसमें हमें क्या बताना था, इसमें हमें मेनली स्टेट्स पता होने चाहिए कि कहाँ पे मानव विकास ज़्यादा है और कहाँ पे कम है। ठीक है, आपसे रीज़न पूछे थे तो आप रीज़न बता दोगे कि भाई एजुकेशन है जहाँ पे वहाँ पे अच्छा है, जहाँ पे आर्थिक अवसर हैं वहाँ पे अच्छा है। यही मेन बातें आपको इस क्वेश्चन में लिखनी थी। तो मैंने आपको चैप्टर भी पढ़ा दिया है, क्वेश्चन आंसर्स भी करा दिए हैं। अब आपकी बारी है मेहनत करने की, अच्छे से पढ़ाई करो, मेहनत करो और अब की बार बहुत अच्छे मार्क्स लेकर आओ। आप सभी से एक मेरी रिक्वेस्ट भी है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है ना तो वीडियो को लाइक कर दो और कमेंट करके ज़रूर बताया करो कि आपको वीडियो कैसी लगती है।
लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मुझे पता है ये लाइन सुन सुनकर आप लोग बोर हो चुके हो और मैं भी कह कहकर पक चुका हूँ, लेकिन आपके एक लाइक शेयर और सब्सक्राइब से आपको पता है कितने लोगों की रोजी रोटी चलती है। यहाँ पर कैमरामैन है, एडिटर्स और मैं हूँ। तो प्लीज़ यार कर दो, एक मिनट के लिए वीडियो को पॉज करें और लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। ये मत सोचना कि कोई और करेगा, वो भी ये सोचते हुए निकल जाते हैं। तो प्लीज़ अभी कर दीजिए, कर दो प्लीज़।
अगर आपको ज्योग्राफी के हैंड रिटन नोट्स पीडीएफ चाहिए तो हमें इस नंबर पर व्हाट्सएप करें। आपको सिंपली इस पर ट्वेल्थ ज्योग्राफी नोट्स लिख के मैसेज सेंड करना है। आपको नोट्स बहुत ही नॉमिनल प्राइजेस पर मिल जाएंगे। अगर आप अदर सब्जेक्ट्स के भी चाहते हैं तो आपको ट्वेल्थ लिख के आगे वो सब्जेक्ट मेंशन करना है। जैसे आपको हिस्ट्री की चाहिए तो ट्वेल्थ हिस्ट्री नोट्स, पॉलिटिकल की चाहिए तो ट्वेल्थ पॉलिटिकल नोट्स लिख के मैसेज सेंड करना है। And other details you will get on WhatsApp. Thank you.